किसान गर्जना रेलिक के बाद का द्रस्या किसान भाई और बेहनों मजा ले रहे हैं कारेक्रम का कि लागे हैं किसान राफा कि हैं किसा राफा याब्सूल पिल्खर से दिल्ली में पूरे दैस भरसे संपूर्णा प्रांतव प्रदेश से प्रतिनिदित्व करते हुए हम सब यहां पदर है और हम अपनी मांगों को लेकर आज दिल्ली में एक गर्जना करने के लिए आए है तो आज हमारा ये संगठान पूरे देश बर में एक भी राज्य प्रांतव प्रदेश बचा नहीं है जहां हमारा काम ना हो तो ऐसा संपूर्ण बारत का प्रतिनिदित्व करने वाला एक में हमारा जो संगठान है यहां बारतिय किसान संग इसका ये प्रतिनिदित्व पूरे देश से हुआ है तो हम सब सांत रहकर हमारे सभी प्रांतों के प्रतिनिदियों को भी हम सुनेंगे उनकी बासा में सुनेंगे हमको चाहे समझ आये नहाए इसका भी एक मजा हम सब आज लेना है हम क्रमा सहा शुरू कर रहे है प्रदेश सहा बक्तव्या बारत माता की उस तरफ से आवाज नहीं आ रही है यहां से लोग बोल रहे है लेकिन उस तरफ के लोग बैठे है ऐसे ही बारत माता की बगवान बलराम की हाँ अब आई आवाज आज हम भारतिकिसान संग के बाद्यम से यहां पर लागत के आधार पर लाबगारी मुल्य के लिए हम यहां मिले हैं हमारी मांग को लेकर तो हम वो तो लेकर रहेंगे क्योंकि सरकार में हमने बात रखी है तो हमें विश्वास है कि वो हमारी बात सुनेंगे क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में हम यहां उपसिद हुए है तो कुछ तो उसका फाइदा होने वाला है ऐसा हमें लग रहा है और हमारी मागे जो है उसमें पहली मागं हमारी लागत के आधार पर लाबकारी बुल्य है और दूसरा है GST नाबुद होना चाहिए हमारी जो input है सारे किसानों की और तीसरी बात जो है कि किसान सन्वान निधी बढ़ानी चाहिए और चोथा जो है हमारा GM जो बीज है उसके बारे में है कि GM फूड की मानेता जो सरकार ने दी है वो नाबुद होनी चाहिए, रद करनी चाहिए क्योंकि हमने देखा है GM फूड में जो कपास का बीज आया था पहले तो उसमें किसान संग ने मना किया था कि GM कपास नहीं लगाना चाहिए क्योंकि वो हमारे लिए नुकसान कारक है, हानी कारक है लेकिन फिर भी हमने लगाया कपास तो हम ये पता है कि सुरुआत के समय में हमें वो अच्छा लगा था लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि कपास में जो पहले जो मिला वो अब नहीं मिल रहा है और उसमें अभी जो पहले नहीं थे ऐसे रोग भी आ रहे हैं, ऐसे जीवजनतु भी आ रहे हैं लेकिन इससे बहुत बड़ा नुक्सान वो हूँ आए कि हमारे जो देशी भीज थे वो अभी नहीं मिल रहे हैं क्योंकि युनिवर्सिटी में भी आप जाओगे तो भी नहीं मिलेंगे तो अभी सरकार ने जो हमें जीएम फूड के लिए जो मानेता दी है तो वो सारे भी जा जाएंगे तो हमारे देशी जो भीज है वो सारे के सारे नश्ट हो जाएंगे क्योंकि जाएंगे क्योंकि जाएंगे